Amitabh Bachchan के कमबैक के बाद में उनको सिर्फ एक हिट मूवी नसीब हुई थी जिसका नाम था बड़े मियाँ छोटे मियाँ, और कुछ हद तक मेजर साहब एवरेज साबित हुई। उसके बाद में Amitabh Bachchan के पास में इतने सारे ऑप्शंस नहीं थे and he was in great financial trouble. मगर एक ऐसा शो आया जिसने Amitabh Bachchan को फिर से उसी पोजीशन पे लाके रख दिया जहाँ पे सुपरस्टार ऑफ द मिलेनियम जगमगाता है, और उस शो का नाम है KBC, जो कि जुलाई 2000 के अंदर शुरू हुआ था। जब भी KBC शुरू हुआ तो हमने देखा कि सारी स्ट्रीट्स जो है फर्स्ट सीज़न के अंदर एम्प्टी हो जाती थी, सारे के सारे KBC देखने के लिए भागते थे और वो जो शो है वो रातों रात सुपरहिट हो गया। वो शो हज़ार एपिसोड पूरे कर रहा है और उसका टेलीकास्ट होने वाला है कल थर्ड दिसंबर को सोनी टीवी के ऊपर। तो ये शो Amitabh Bachchan के लिए बहुत ही अहम है और इससे सेलिब्रेट करने के लिए, इसका 1000 episode सेलिब्रेट करने के लिए आ रही है अमिताभ की डॉटर एंड ग्रैंड डॉटर यानी कि ShwetaNanda और NavyaNaveli. तो ये दो जो गेस्ट हैं कल आपको दिखेंगे KBC के मंच के ऊपर अपने फादर एंड अपने नाना Big B के साथ में। तो ये जब इनकी गेम शो चल रही थी तो Big B थोड़े से भावुक हो गए थे क्योंकि इतनी लंबी जर्नी पूरे के पूरे सीजन्स में खाली एक थर्ड सीज़न है जो शाहरुख खान ने किया था, बाकी सारे सीज़न अमित जी ने किए हैं। तो अभी ये शो का इम्पोर्टेंस इसके लिए उनके लिए बहुत बढ़ जाता है क्योंकि ये शो आने के बाद में उन्होंने फिर से अपना स्टारडम एक तरीके का रीगेन किया, अपने आप को रीइन्वेंट करके वो कैरेक्टर रोल्स, कैरेक्टर्स मगर जो कैरेक्टर रोल्स ऐसे जो कि हीरोइक नहीं है मगर स्टिल उनका लीड काम है। तो कभी वो फादर बन जाते, आ, कभी वो आ, जैसे कि बेटे भी बने हैं एक मूवी के अंदर, तो अलग-अलग तरीके की भूमिकाएं उन्होंने उसके बाद में निभाई है and then there is no looking back उसके बाद में। तो जो ये KBC का शो है उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहा है। और अभी KBC की बात करें तो KBC का सबसे फर्स्ट विनर जो था, जो एक करोड़ रुपया जीता था, वो अक्टूबर 2020 के सॉरी अक्टूबर 2000 में जीता था और जो विनर है उनका नाम था हर्षवर्धन नवाठे। और जो आज तक की सबसे बड़ी राशि है जो किसी ने जीती है, जो नेरुला फैमिली है, उन्होंने सेवन करोड़ जीते थे। तो सेवन करोड़ से बड़ी आज तक कोई राशि नहीं हुई है किसी ने जीती है KBC में। और जो फर्स्ट विनर रहे हैं वो रहे हैं हर्षवर्धन। तो इसके ये जो मोमेंट्स है इसके ऊपर कल के एपिसोड में आपको थोड़ा सा और रोशनी मिलेगी कि कैसे ये पूरी की पूरी जर्नी हुई। And for any person it is very very important कि भाई 21 साल की लंबी जर्नी कोई भी अगर करता है, अमित जी का तो करियर इतना बड़ा है, इतना वास्ट है। पहले एक्टिंग जो अभी तक करते आ रहे हैं, फिर उसमें से 21 इयर्स इटसेल्फ उन्होंने टेलीविज़न के ऊपर KBC करते हुए निकाले हैं। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है एंड लाजमी है कि वो इस पर थोड़ा सा emotional तो होंगे ही होंगे। तो सबसे पहले तो congratulations to KBC and Amit ji for completing the thousand episode of Kaun Banega Crorepati. और ये जो क्रेज़ है जिसने पूरे इंडिया को पिछले 21 साल से एंटरटेनमेंट एंटरटेन किया है, वो आगे भी बढ़ता रहेगा। और ये अमित जी ने खुद कहा है कि भाई जो गेम है वो तो चलना ही चाहिए और वो चलता ही रहेगा। तो cheers to KBC and cheers to the thousand episode. तो दोस्तों I hope so आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, नहीं आया तो डिसलाइक कीजिए, मगर इंटरेक्ट ज़रूर कीजिए। Thank you for watching guys.